बरलिन सिंड्रोम कहानी सुरू होती हैं और हम एक आश्ट्रेलियन लड़की क्लेर को देखते हैं जो कि एक फोटोग्रफर होती हैं और यहां वो अपने काम के सिल्सले में आई होती हैं अब बरलिन में रुकने के लिए वो एक होटल में रुकती हैं और तभी रात में उससे वहां पर एक library दिखती है जिसे देख वो उसके अंदर जाती है तभी वहां उसे एक sketch वाली magazine काफी पसंद आती है और वो उससे ले लेती है जब वो वहां से वापस सारी होती है तो तभी उसकी टककर एक आदमी से हो जाती है जिससे उसकी सारी book गिर जाती है पर तभी वो बताता है कि वो एक teacher है फिर वो Claire से पूछता है कि वो क्या करती है जिस पर Claire उसे बताती है कि वो एक photographer है और बरलिन में अपने काम के लिए आई है अब Claire भी इस सहर में अकेली थी इसलिए वो उसके साथ पूरे दिन इस सहर को explore करती है अब साम को Andy Claire को उसके hotel छोड़ने आता है तब ही हम देखते हैं कि अब Andy को Claire से प्यार हो गया है वो उसका अजीब तरह से बाल टच करता है और ये देख Claire को भी अजीब लगता है इसके बाद जब रात में Claire अपने कैमरे में फोटोज देख रही होती है तो वो Andy के भी फोटो देखती है और कहीं न कहीं वो भी उसे पसंद करने लगी थी इसलिए अब वो अगले दिन उससे मिलने जाती है लेकिन उसके पास ना तो Andy का नमबर और ना ही उसका एड्रेस होता है इसलिए वो फिर से उसी लाइबरेरी में जाती है जहां वो Andy से पहली बार मिली थी और तभी वहां Andy उसे मिल जाता है अब यहां Andy भी समझ जाता है कि Claire उसे पसंद करने लगी है जिसके बाद दोनों बाहर एक साथ कॉफी पीने जाते हैं और एक साथ टाइम स्पैंड करते हैं अब यहां Claire Andy को काफी सरीप समझ रही होती है पर उसके दिमाग में कुछ और ही चल रहा था अब Andy Claire को उसके अपार्टमेंट में लेकर जाता है जो कि सहर से काफी दूर एक सुनसान जंगल के पास होता है और वहां पर आसपास कोई भी इंसान नहीं रहता था लेकिन Claire इन बातों पर ध्यान नहीं देती क्यूंकि वो अब Andy से प्यार करती थी जिसके बाद वो दोनों घर के अंदर जाती है और यहां Andy अजीब अजीब हरकते करने लगता है पर Claire उसे फिर भी इगनोर कर देती है और अब इसके बाद दोनों इंटीमेट होने लगते है और ये रात बीच जाती है अगले दिन Andy स्कूल में होता है और Claire घर में होती है वो उस पूरे घर में घूमती है और फिर तयार होकर बाहर निकलने वाली होती है कि तभी वो देखती है कि दरवाचा लॉक होता है जिसके उपर एक लोहे की रोड से लॉक लगा होता है अभी ये देखकर वो काफी हरान हो जाती है पर वो इसे भी सेरियस नहीं लेती और सोचती है कि Andy सैथ उसे घर की चावियें देना भूल गया होगा अब सारा दिन Claire उस घर में बिताती है और जब साम को Andy घर पर आता है तो वो उससे पूछती है कि क्या वो कीस देना भूल गया था इस पर वो कहता है हाँ मुझे लगा कि मैं यहां रखकर गया हूँ पर मैं भूल गया था Claire उससे मजाक में बोलती है कि मुझे लगा कि तुमने मुझे यहां जान बोच कर कैंद करके रखा है पर एंडी उससे ऐसा रियाक्ट करता है जैसे वो बहुत ही सरीफ है और उसे कुछ नहीं पता जिसके बाद ये दोनों फिर से इंटीमेट होती है अब सुबा उसके जाने से पहले Claire उससे पूछती है कि कीस कहा है जिस पर वो कहता है कि टेवल पर पड़ी हुई है और कीस देखकर Claire दुबारा से सो जाती है अब Claire जब सो कर उठती है तो उसे एक फोटो मिलती है जो उसकी खुद की फोटो होती है और उसके सोल्डर पर लिखा होता है माइन ये देखकर उसे काफी अजीब लगता है फिर वो कीस लेकर डोर ओपन करने लगती है लेकिन यहाँ पर जो कीस होती है वो गलत होती है क्यूंकि एंडी उसे गलत चाभिया देकर गया था और अब Claire समझ जाती है कि यहाँ पर कुछ न कुछ गड़वड है क्यूंकि वो उस डोर को नहीं खोल पा रही थी उससे पता चल जाता है कि एंडी ने उसे यहाँ जान बूच कर बंद किया है उसके बाद वो अपना फोन चेक करती है पर उसकी बैटरी लो होती है और जब वो अपना फोन चार्ज में लगाती है तो देखती है कि उसके सिम कार्ट से गायब हो गए है ये देखकर वो काफी घवरा जाती है और उस खिडकी को तोड़ने की कोशिस करती है पहला गलास तो तूट जाता है पर उसके पीछे वाला गलास नहीं तूट पाता जिससे क्लेयर समझ जाती है कि ये सब Andy बहुत पहले से ही planning कर रहा था और अब Claire साम होने का इंतजार करती है जैसे ही Andy दरवाजा खोलता है तो वो वहाँ से जाने की बात करती है लेकिन Andy फिर से दरवाजा बंद कर देता है और लॉक लगा देता है अब एंडी उस घर के हालात को देखकर समझ जाता है कि क्लेयर को सब पता चल गया है तभी क्लेयर उससे पूछती है कि ये सब क्या चल रहा है एंडी कहता है कि तुमने ही तो कहा था कि तुम मेरे साथ सारी जिन्दगी रहना चाती हो दरसल एंडी ने इस बात को कुछ जादा ही सीरियस ले लिया था जिससे क्लेयर को समझते देर नहीं लगती कि एंडी एक मेंटली डिश्टर बादमी है क्लेयर उससे काफी लड़ती है और कहती है कि मुझे बाहर जाने दो जिस पर एंडी उससे बहुत मारता है अगले दिन ज उसने ये प्लास्टिक बिछाई होती है अब एंडी अपने फादर से मिलने जाता है जहां वो उसे अपनी नई गल्फ्रेंड के बारे में बताता है यहां पर हमें पता चलता है कि एंडी की पहले भी एक गल्फ्रेंड थी लेकिन वो कहां गई किसी को पता नहीं जब वो सा पर क्लेर उसे बोलती है कि वो ठीक नहीं है अगले दिन एंडी जब उसे दुबारा बादने वाला होता है तो क्लेर उससे रिक्वेस्ट करने लगती है कि वो उसे ना बादे क्यूंकि घर में लौक लगा हुआ है वो वहाँ से कहां जाएगी जिसकी बात मान करब एंडी उसे नहीं बातता और जब एंडी वहाँ से चला जाता है तो क्लेर उस घर में बाहर जाने का रास्ता ढोडने लगती है तभी उसे सोफे के नीचे एक स्कुरू ड्राइवर मिलता है जिसे वो अपने पास रख लेती है जब साम को एंडी घर पर आता है तो क्लेर उसके सामने ऐसा रियाक करती है कि जैसे वो उसके साथ बहुत ही ज़्यादा खुस है वो स्पजल को भी सॉल्व कर रही होती है तभी वो एंडी की मदद मांगती है जब एंडी उसे सॉल्व करने लगता है तो वो उसके हाथ में वो स्क्रू डाइवर दे मारती है, फिर वो उनकी इस से रूम के बाहर तो चली जाती है, लेकिन अपार्टमेंट के बाहर वाला डोर भी लॉक होता है, जिससे वो उसे नहीं खोल पाती, और एन्डी उसके पीछे आता है, और गुस्ते में उसकी उंगलिया तोड़ देता है, जिससे क्लेर वहीं पर बेहो सुजाती है, और एन्डी उसे उठाकर घर के अंदर लाता है, फिर हम एंडी को इसके स्कूल में देखते हैं, जहाँ पर वो अपनी एक स्टूडेंट को बहुत ही आजीब तरह से देख रहा होता है, मानो कि वो उसका अगला सिकार होने वाली थी, अब क्लेर उस लॉग को खोलने कि बहुत कोजिश करती हैं, पर वो उस लॉक को खोल नहीं पाती, अब इसी तरह क्लेयर को इस घर में कई दिन बीच जाती है, अब जब एंडी घर आता है, तो वो उसके नाखूनों को काड़ता है, क्यूंकि वो काफी बड़े हो चुके थे, फिर वो उसके हाथ की पट्टी को भी निकाल देता है, और उ से सिड्योस करने की कोशिस करती है, लेकिन एंडी उसके जाल में नहीं फंसता, और उसे मना कर देता है, फ्रैंक का गुस्से में वहां से चली जाती है, और अब क्लेयर भी समझ जाती है, कि एंडी एक मेंटली पेसिंट है, और क्लेयर को बिल्कुल भी अंदाजा नहीं होत कि आगे एंडी उसके साथ क्या करेगा, उसे बाद टब में एक लड़की के बाल भी मिलती है, और इस घर में एक रूम भी था, जो कि हमेशा लॉक रहता था, बस एंडी उसके अंदर अकेला जाता था, और उसके बाद वो रूम को लॉक कर देता था, ऐसे ही कई महीने करटमेंट में छोड़ देता है, जिससे क्लेयर की हालत काफी ज़्यादा खराब हो जाती है, और एंडी कई दिनों तक बाहर रहता है, क्यूंकि उसके फादर की मौत हो चुकी थी, और एंडी जब घर आता है, तो क्लेयर को अपने फादर के बारे में बताता है, और रोने भी होता है उससे रोता देख क्लेर को उस पर तरह सजाता है और फिर दोनों सिरा इंटी में होते हैं और ऐसे ही कई दिन भी जाती हैं अब खुसी से एंडि के साथ रहने लग गई है पर अभी इस एंडि के मन की बात पता नहीं होती कि वो आगे चल कर क्या करने वाला है अब एंडी उसे एक डॉगी भी लाकर देता है जिसे देखकर वो काफी खुद सुजाती है और क्लेर उससे पूछती है कि उसने कितनी लड़कियों के साथ ये सब किया है इस पर वो कहता है कि एक भी नहीं अब काफी दिन बीच जाते हैं हम देखते हैं कि एंडी क्लेर को कार की डिगगी में बंद करके एक सुनसान जंगल में ले जाता है और अब वो उससे मारने वाला था लेकिन क्लेर की किस्मत अच्छी होती है और वहाँ दो बच्चे आ जाते हैं जिसमें से एक बच्चे जखमी होता है और उनके पीछे उनकी मौम भी आ जाती है क्लेर उस लड़की को समझाने की कोशिस करती है लेकिन वो लड़का उसकी बात नहीं समझता और वहाँ से भाग जाता है इसके बाद एंडी क्लेर को लेकर घर आता है अब एक दिन एंडी जब घर पर नहीं था तो क्लेर उसी रूम को खोलने की कोशिस करती है और वो उसमें एंटर भी हो जाती है तभी वहाँ उसे एक फोटो एल्बम मिलती है जिसमें उसकी काफी सारी न्यूट फोटो होती है और एक family photo भी होती है तब ही उसमें कुछ लड़कियों की photo भी उसे दिखती है जिससे वो समझ जाती है कि एंडी ने बहुत सारी लड़कियों के साथ ये सब किया है और last में उन्हें मार दिया है clear ये भी समझ जाती है कि एंडी उसे भी मार देगा क्लेर यहाँ से निकलने की बहुत कोसिस करती है पर यहाँ से निकलना इतना असान भी नहीं था एक राच जब क्लेर अपने अपार्टमेंट पर अकेली होती है तो वो वहाँ पर एक आदमी को देखती है जो की यहाँ पर चेकिंग करने के लिए आया था वो जब अपनी light flash करता है तो Claire अपना हाथ हिला कर उससे मदद मांगती है जिससे वो आदमी उसे देख लेता है और उसकी मदद करने के लिए gate खोलने वाला होता है कि तभी Andy वहाँ पर आ जाता है और उस आदमी को जान से मार डालता है अब Claire ये देख लेती है अपनी एक पिक्चर रख देगी जिससे उसे पता चल जाए कि Andy ने उसे यहां क्याद करके रखा है और वो उसकी मदद के लिए आ सके वो ऐसा ही करती है वो पहले Andy का ध्यान भटकाने की कोशिस करती है और आग में अपना हाथ जला देती है और फिर फ्रेंका की नोट बुक में अपनी फोटो रख देती है अब अगले दिन फ्रेंका जब अपनी बुक खोलती है तो उसे वो फोटो मिल जाती है जिससे वो समझ जाती है कि clair खत्रे में है वो उसी वक्त वहाँ से उटकर भागने लगती है और गलती से उससे वो फोटो वहीं पर गिर जाती है और एक बच्चे को वो फोटो मिल जाता है जिससे वो एंडी को दे देता है और अब यहाँ एंडी भी समझ जाता है कि अब उसका राज खुलने वाला है और वो जेल जा सकता है एंडी फ्रेंका के पीछे भागता है लेकिन अब तक उसने क्लेयर को आजात कर दिया होता है अब क्लेयर एंडी को वहीं पर कैंद कर देती है जहां पर उसने उसे कैंद करके रखा था और एंडी उसे रूम में एक सोफे पर बैठ जाता है फिर हम क्लेयर को देखते हैं जो एक टैक्सी में होती है और अब वो पूरी तरह आ जाती और इसी के साथ ये मुवी यहीं पर एंड हो जाती है